हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं Saurabh Upadhyay. सबसे पहले तो मैं उन लोगों से टाटा बाय बाय नमस्ते करना चाहूंगा जो लोग भैया स्किप कर करके वीडियोस देखते हैं, क्योंकि आपके लिए इस वीडियो में कुछ नहीं है। ये वीडियो पूरी तरह से नॉलेज से भरा हुआ है और पूरी जानकारी चाहिए तो वीडियो लास्ट तक देखना पड़ेगा और बिना स्किप किए हुए देखना पड़ेगा, क्योंकि एक एक पॉइंट जो है वो बहुत ज्यादा कीमती है। इसलिए अगर अधूरा ज्ञान लेने की सोच रहे हैं, फटाफट से जल्दी जल्दी से, मतलब 2-4 मिनट के अंदर ही पूरे ज्ञानी बनने के चक्कर में हो तो वीडियो छोड़ दो अभी, आपके लिए इस वीडियो के अंदर कुछ नहीं है। अब बात आती है जिन लोगों को पेट की समस्या हो रही है, उनको पता ही नहीं है कि आखिर हमको समस्या है क्या, तो उन लोगों के लिए इस वीडियो के अंदर सारी चीजें क्लियर की हुई है। यानी dharan क्या होती है, किस तरीके से बॉडी को इंपैक्ट करती है, कहां कहां कौन कौन से ऑर्गन इंपैक्ट होते हैं, इससे क्या क्या सिम्टम्स आते हैं, और इसके अलावा किस किस तरीके से हम उसको मेजर कर सकते हैं, उसको भांप कैसे सकते हैं कि आखिर है क्या चीज। तो ये सारी की सारी चीजें जो है वो इस वीडियो के अंदर क्लियर की हुई है। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि जानकारी आपको सटीक जब ही मिल पाएगी जब आप वीडियो को पूरा देखेंगे। समय खराब बिल्कुल नहीं करते, सीधा वीडियो की तरफ चलते हैं और जानते हैं कि आखिर dharan क्या चीज है, नाप क्या चीज है, Kodi क्या चीज है, इसके अलावा ibs की problem आगे क्या होती है, डॉक्टर्स इसको क्यों नहीं मानते। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इस सब के लिए आपको सबसे पहले तो ये समझना पड़ेगा कि नाभि की पोजीशन होती कहाँ है, नाभि आखिर हमारी होती कहाँ है, जिसको हम dharan बोलते हैं। dharan की समस्या हो गई है जी, उसमें आखिर शरीर में हो क्या जाता है, शरीर आखिर किस तरीके से प्रभावित हो जाता है dharan की समस्या से या नाभि की समस्या से। दोस्तों नाभि जो होती है वो हमारी जो लार्ज इंटेस्टाइन है, ये जो लार्ज इंटेस्टाइन है, इस लार्ज इंटेस्टाइन के ट्रांसवर्स कॉलन के जस्ट नीचे, यानी इस जगह पर होती है हमारी नाभि। और जनरली लोग क्या समझते हैं, लोग समझते हैं कि हमारी आंतड़ियों के बीचों बीच नाभि होती है, लेकिन ऐसा नहीं है। नाभि जो होती है वो हमारी आंतड़ी के, यानी जो लार्ज इंटेस्टाइन का ट्रांसवर्स कॉलन जो है उसके जस्ट नीचे होती है। यहां पर ऊपर वाले ने बॉडी के सारे मसल्स को लाके और यहां पर कनेक्ट किया हुआ है, यहां पर उसको बांधा हुआ है। सो जनरली जब यहां मसल सारे के सारे बंधे रहते हैं और ये जो होता है ये उसको बोलते हैं डायफ्राम। डायफ्राम का काम क्या है कि हमारे जो पेट के ऑर्गन है ये ऊपर की तरफ ना जाए और जो हमारे लंग्स का एरिया है, यानी यहाँ जो हमारे फेफड़े होते हैं ये फेफड़े लटके ना, ये जो फेफड़े हैं ये लटके ना, या ये जो है हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम की तरफ ना आए, ये नीचे की तरफ ना झुक जाए। तो इसके लिए ऊपर वाले ने यहाँ पर हमको डायफ्राम दिया है। इस डायफ्राम का मतलब है कि एक दीवार है एक तरीके की, एक बाउंड्री वॉल बोल सकते हैं इसको, या एक छत बोल सकते हैं, जो कि हमारे लंग्स को नीचे आने से रोकती है और हमारे डाइजेस्टिव ऑर्गन्स को ऊपर की तरफ जाने से रोकती है। सो जनरली जब हमारे सारे मसल जो है वो यहाँ पर सेट हैं और किसी न किसी एक प्रेशर की वजह से, वो किसी भी तरीके का प्रेशर होता है, आपने अचानक से वजन उठाया कोई, या कोई झटका लग गया, तो ऐसी कंडीशन में ये जो यहाँ के नाभि के मसल हैं ये ऊपर की तरफ पुश हो जाते हैं ज्यादातर केसेस में। दोस्तों ये समझना बहुत जरूरी है, हर किसी के ऊपर की तरफ नहीं जाती, लेकिन 80 to 85% लोगों की नाभि जो टलती है वो ऊपर की तरफ टलती है, वो ऊपर की तरफ ही जाती है। रीजन आप समझ के देखिए इस चीज को कि जब आप कोई भी वजन उठाते हैं, किसी तरीके के वजन को जब आप ऊपर की तरफ पुश करते हैं, तो ऐसी कंडीशन में आपका जो पेट का प्रेशर है, पेट की जो ताकत है, वो ऊपर की तरफ लगती है। आप अभी स्वयं से फील करके देख सकते हैं इस चीज को। सो जब ये प्रेशर ऊपर की तरफ आपको फील होगा, तो ऐसी कंडीशन में ये सारे के सारे ऑर्गन्स जो है ये पुश करेंगे ऊपर की तरफ, ये ऊपर की तरफ जाएंगे। और यहाँ ये डायफ्राम हो रखा है, ये डायफ्राम इनको और ऊपर नहीं जाने देगा, तो ये जो जगह है ये दबेगी। ये दबने की वजह से हमारे पेट के ऊपर भी प्रेशर आएगा, लीवर के ऊपर भी प्रेशर आएगा, स्प्लीन के ऊपर भी प्रेशर आएगा, पैनक्रियास के ऊपर भी प्रेशर आएगा, गॉल ब्लैडर के ऊपर भी प्रेशर आएगा। यानी हमारे सारे के सारे जो डाइजेस्टिव ऑर्गन्स हैं उन सभी ऑर्गन्स के ऊपर प्रेशर आएगा। दूसरी चीज, इस समय constipation की या लूज मोशन की कंडीशन किस तरीके से बन जाती है। देखिए नाभि के मसल यहाँ है, नाभि जो है हमारी जब यहाँ सेट है और जब ये ऊपर की तरफ जाएगी तो ये अपने साथ जो है लार्ज इंटेस्टाइन के ट्रांसवर्स कॉलन को भी साथ लेके जाएगी। अब यहाँ पर जो दीवार है वो ऑर्गन्स को ऊपर नहीं जाने दे रही है और यहाँ पर नाभि है ये ऊपर की तरफ जा रही है, तो जब ये ऊपर की तरफ खिसकेगा तो ये जो हमारी लार्ज इंटेस्टाइन है ये कहीं ना कहीं जाके इन ऑर्गन्स के साथ दबने की कोशिश करेगी, यानी ये जो एरिया है ये दबेगा, ये छोटा हो जाएगा। ये छोटा होने की वजह से, छोटा मतलब नहीं बोल सकते इसको कि छोटा हो जाएगा, लेकिन ये दबेगा। जैसे आप एक पाइप को प्रेशराइज कर रहे हो, आप एक पाइप को दबाने की कोशिश कर रहे हो, सेम उसी तरीके से। तो जब ये दबेगा, यहां से जो वेस्ट प्रोडक्ट जाने वाला है और यहां पर कंप्रेशन हो रखा है, यहां पर दब रखा है, तो जब ये प्रॉपर तरीके से यहां से पास आउट नहीं होगा तो एक तो constipation की समस्या आएगी ही आएगी, यानी kabj की समस्या रहेगी। वो प्रॉपर तरीके से हमारे डिसेंडिंग कॉलन की तरफ या सिग्माइड कॉलन की तरफ या रेक्टम की तरफ जो है मोशन नहीं जाएगा, या वेस्ट प्रोडक्ट जो है वो नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इंटेस्टाइन दब रखी है, यहाँ पर इंटेस्टाइन का डायमीटर जो है वो श्रिंक हो रखा है, वो छोटा हो रखा है। इसी वजह से ज्यादातर लोग कंप्लेन करते हैं कि उनको मोशन ना खुल के पास नहीं होता। खुल के पास क्यों नहीं होता? क्योंकि यहाँ से थोड़ा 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 करके वेस्ट प्रोडक्ट आगे जा रहा है, यहाँ पर भरा पड़ा है, इसीलिए सेटिस्फेक्शन नहीं होता लोगों को। इसीलिए मोशन करने के बाद भी लोग जो है पूरी तरह से फ्रेश फील नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि यहाँ पर वेस्ट प्रोडक्ट अभी भी पड़ा है। और दूसरी चीज, यहाँ पर जब ये दब रखा है तो दबने की वजह से जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो पूरी तरह से बंद नहीं पाएगा, वो टाइट नहीं हो पाएगा, तो वो थोड़ा थोड़ा करके जो जा रहा है वही धीरे धीरे करके पास आउट होगा। तो जब यहां से वो पूरी तरह से पास आउट नहीं होगा तो लोग, बहुत सारे लोग ना ये भी कंप्लेन करते हैं कि फटी फटी आती है जी, मोशन जो आती है वो फटी फटी आती है और बंद के नहीं आती। उसका रीजन केवल इतना ही है कि यहां से प्रॉपर तरीके से जो वेस्ट प्रोडक्ट है वो पास आउट नहीं हो रहा, इसलिए बंद के नहीं आ रही, इसलिए फटी फटी आ रही है। अच्छा, ये ऑर्गन्स जो दब रखे हैं, यानी लीवर, पेट हमारा, स्प्लीन, गॉल ब्लैडर, लीवर हमारा और पैंक्रियास हमारा, ये सारे के सारे ऑर्गन्स जो दब रखे हैं, ये हमारे डाइजेस्टिव एंजाइम्स को, गैस्ट्रिक एंजाइम्स को, गैस्ट्रिक जूसेस को, डाइजेस्टिव जूसेस को, ये सबको अपनी तरफ से प्रभावित करेंगे। इससे क्या होगा कि हमारी बॉडी के ऊपर तरह तरह के इंपैक्ट्स देखने के लिए मिलेंगे, जैसे वीकनेस हो गया, और इसके अलावा जो है शरीर में कुछ भी खा रहे हैं वो लग नहीं रहा, वेट लॉस हो गया। वेट लॉस क्यों होता है लोगों का? क्योंकि लीवर जो है प्रॉपर तरीके से अपनी फंक्शनिंग नहीं कर पाता। जो जरूरी चीजें लीवर को स्टोर करके रखनी चाहिए थी वो लीवर तक पूरी तरह से एक तो पहुंच नहीं रही और पहुंच भी रही है तो वो पास आउट नहीं हो रही। तो ये एक बहुत बड़ी कंडीशन रहती है। एक और मेजर कंडीशन आती है ब्रीदिंग का इशू। अब एक चीज और समझिए, ये जो डायफ्राम है, ये डायफ्राम किसी तरीके की कोई हड्डी नहीं है, ये एक तरीके का आप इसको कार्टिलेज बोल सकते हैं, आप इसको तंतु बोल सकते हैं। तो ये जो तंतु है ये थोड़ा बहुत तो ऊपर की तरफ पुश होगा, तो जब नाभि ऊपर की तरफ जाएगी तो ये डायफ्राम भी ऊपर की तरफ हल्का सा पुश होगा, ये जाने नहीं देगा ऊपर, लेकिन हल्का सा पुश जरूर होगा। तो जब लंग्स की कैपेसिटी, लंग्स को ये ऊपर की तरफ दबाएगा, हार्ट को दबाएगा, तो फटाफट से थकान हो जाना, मतलब थोड़े से चल रहे हैं थकने के बाद थकान हो जाना बहुत ज्यादा, लंग्स जब दब जाएंगे तो प्रॉपर तरीके से ऑक्सीजन ना आना, सांस पूरी तरह से भर के ना आना, ये सारी कंडीशंस बन जाती हैं। जनरली इसका इंपैक्ट जो आपको गोनाडियल ऑर्गन्स के ऊपर भी देखने के लिए मिलता है। क्यों? क्योंकि यहाँ जो मसल है, अब वो इधर के मसल भी खिंचेंगे, इधर के मसल भी खिंचेंगे। जब एक तरफ के जब मसल खिंच रहे हैं तो हमारे ऑर्गन के ऊपर, यानी जो गोनेड्स ऑर्गन है वो भी एक तरफ का ऑर्गन ऊपर उठ जाएगा। इसके साथ ही साथ जो हमारी स्पाइनल कॉर्ड थी, इसके पीछे डाइजेस्टिव सिस्टम के पीछे जो स्पाइनल कॉर्ड है उसके ऊपर भी इंपैक्ट देखने के लिए मिलेगा। क्यों? कोई भी चीज जब वो दब रही है तो वो कहाँ जाएगी? अगर किसी चीज को मैं ऐसे करके प्रेशराइज करूंगा तो वो आगे की तरफ फैलेगी और पीछे की तरफ फैलेगी, और जब पीछे की तरफ फैलेगी तो वो स्पाइन को पुश करेगी, वो रीढ़ की हड्डी के ऊपर इंपैक्ट डालेगी, और आगे की तरफ जो पुश करेगी वो पेट को ब्लॉट कर देगी, हैवी कर देगी। तो ये एक कंडीशन बनती है Navel displacement की वजह से या dharan की वजह से। डॉक्टर्स जनरली इसको क्यों नहीं मानते, ये बहुत बड़ा सवाल है। डॉक्टर्स क्यों नहीं मानते? डॉक्टर्स ना मानने का एक बहुत बड़ा रीजन ये भी है कि एक तो इसको मेजर करने का कि जी मसल हमारे इधर से उधर हो रखी है, उनके पास कोई इक्विपमेंट नहीं है। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे जी मेडिकल साइंस ने तो बहुत तरक्की कर ली, उनके पास तो हर तरीके के इक्विपमेंट है कि कौन सी मसल कहां से कहां कैसे जा रखी है, लेकिन वो मेजर करने के बाद भी उनके पास इसको ठीक करने के लिए कोई दवाई नहीं है, इसलिए वो मानते ही नहीं है। जनरली उनको पता है कि मसल जो है इधर से उधर हो गई है, लेकिन उसके बावजूद भी वो नहीं मानेंगे। क्यों? क्योंकि इसको ठीक करने के लिए दवाई नहीं है। एक <laughs> मजे की बात बताता हूं, जिस बीमारी का इलाज मेरे पास नहीं है वो बीमारी नहीं होती अकॉर्डिंग टू एलोपैथी।
खत्म। बस इतना ही है कि जिस बीमारी का इलाज मैं नहीं कर सकता वो बीमारी दुनिया में होती ही नहीं है, ये एलोपैथी का मानना है। सो इसलिए एलोपैथी ने इसका नाम ले दिया ibs. ibs क्यों? क्योंकि ये सिम्टम आ रहे हैं जी बहुत सारे। अब क्यों आ रहे हैं ये नहीं पता, पता तो उनको भी है कि क्यों आ रहे हैं सिम्टम, लेकिन इसको ठीक नहीं कर सकते, वो केवल सिम्टम्स के ऊपर काम कर सकते हैं, इसलिए वो आपको बोल देते हैं कि जी ibs हो गया। तो ये एक बहुत बड़ा समझने का विषय है कि जब तक ये जो मसल है ये नीचे की तरफ नहीं आएंगी, और हम जब लोगों को बताते हैं कि जी यहाँ वैक्यूम क्रिएशन हो गया, तो वैक्यूम क्रिएशन आखिर क्या है? यहां पर अगर कोई भी मसल सेट हो गई है, यहां पर जब नाभि थी और वो नाभि खिसक के यहां पहुंच गई, ऊपर की तरफ पहुंच गई, और ये आंतड़ी भी ऊपर की तरफ पहुंच गई, तो यहां पर जब नाभि पहुंच गई तो ये जो स्पेस खाली हो गया, ये खाली स्पेस क्या होगा कि ये पूरी तरह से खाली ही रहेगा। जब आप नाभि को सेट कराएंगे तो ये ऊपर की तरफ चिपकी रह जाएगी इंटेस्टाइन, और नाभि के मसल जो है वो किसके यहीं आ जाएंगे, ये इंटेस्टाइन ऊपर की तरफ ही चिपकी रह जाएगी। क्यों? क्योंकि यहां पर स्पेस है। जब तक आप इस स्पेस को नहीं भरेंगे तब तक दुनिया में कोई भी व्यक्ति आपकी नाभि को सेट नहीं कर सकता। पुराने लोग जो थे हमारे वो बोलते थे कि dharan जी जगह बना ली है इसने, ये जो है पक्की हो गई है, इसने जगह बना ली है। अब उसी को मेडिकल टर्म्स में अगर हम बोलें या एक साइंटिफिक वे में अगर बोलें तो उसको बोलते हैं वैक्यूम क्रिएशन, यानी पेट के अंदर वैक्यूम बन जाना। यानी जब आप dharan को सेट भी कराएंगे तो वो जो वैक्यूम है, वो जो खाली जगह है, वो उसको वापस से अपनी तरफ खींच लेगा मसल को, और ये वापस से पुश होके ऊपर ही चली जाएगी। तो ये एक बहुत बड़ा रीजन रहता है। I hope समझ में आया होगा आपके। अगर नहीं आया है तो व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, आप अपनी क्वेरीज को क्लियर करिए। और बाकी का अगर और पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स चल रहे हैं तो एक बार हमारे साथ कंसल्ट जरूर करिए, आपको बहुत सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। और सबसे बड़ी बात है कि आप एटलीस्ट अपनी problem को समझ पाएंगे कि आखिर हमको परेशानी है तो है क्या। Thank you very much.